नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel unlock your learning पे। आज की इस वीडियो में हम लोग हल करने जा रहे हैं कार्यपत्रक 42, जिसका विषय है हिंदी और यहाँ ये है कक्षा छः के लिए। यहाँ पर आपको अपना नाम डाल देना है और यहाँ पर आपको आपके कक्षा अध्यापक यानी क्लास टीचर का नाम डाल देना है। तिथि डेट है यहाँ की सत्रह दिसंबर 2021। तो चलिए पढ़ते हैं क्या लिखा गया है यहाँ पर। प्यारे बच्चों, पिछले कार्यपत्रक में हमने विष्णु प्रभाकर द्वारा लिखी एकांकी ऐसे ऐसे का कुछ भाग पढ़ा, जिसमें हमने जाना कि मोहन का, न, बा, का मोहन नाम का बालक किसी ऐसे ऐसे नाम की बीमारी से पीड़ित है, परंतु उसके माता-पिता को कुछ समझ में नहीं आ रहा कि यह कैसी बीमारी है। तो चलिए आगे पढ़ते हैं और जानते हैं कि वह कौन सी बीमारी है। तो अब चलिए हम लोग आगे इस गद्यांश को बढ़ाते हैं और पढ़ते हैं कि कौन सी बीमारी है तो मोहन ऐसे ऐसे के नाम से बताता है। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। तभी फोन की घंटी बजती है। मोहन के पिता उठाते हैं। तो क्या होता है यहाँ पे भी फोन की घंटी बजती है और मोहन के पिता फोन को उठाते हैं। तो पिता, यह चार तीन तीन दो है। जी जी हाँ, बोल रहा हूँ। कौन? डॉक्टर साहब? जी हाँ। मोहन के पेट में दर्द है। जी नहीं, खाया तो कुछ नहीं, बस यही कह रहा है, बस जी नहीं गिरा भी नहीं, ऐसे ऐसे होता है, बस जी ऐसे ऐसे होता है, बस जी ऐसे ऐसे। यह ऐसे ऐसे क्या बला है, कुछ समझ नहीं आता। जी जी हाँ। चेहरा एकदम सफ़ेद हो रहा है, नाचा नाचता फिरता है। जी नहीं। दस्त तो नहीं आया? जी हाँ। पेशाब तो आया था। जी नहीं। रंग तो नहीं देखा। आप कहें तो अब देख लेंगे। अच्छा जी, जरा जल्दी आइए। अच्छा जी, बड़ी कृपा है। फोन का चोंगा रख देते हैं। डॉक्टर साहब चल दिए हैं, पाँच मिनट में आ जाते हैं। पड़ोस के लाला दीनानाथ का प्रवेश, मोहन जोर से कराहता है। तो अब यहाँ पे पिताजी एक डॉक्टर से बात करते हैं, जिस पे वो फ़ोन पे कई चीज़ें बताते हैं मोहन के बारे में कि उसके पेट में दर्द हो रहा है, उसने कुछ अंट तो खाया नहीं था, लेकिन तब भी उसके पेट में दर्द हो रहा है। और बस यही कहता है कि ऐसे ऐसे उसके पेट में कुछ दर्द हो रहा है और फिर चेहरा उसका एकदम सफ़ेद हो जाता है। और फिर उसके बारे में कई और चीज़ें भी ये पूछते हैं, जैसे कि जैसे कि दस्त तो नहीं आया उसे? तो उसने कहा, जी, पेशाब तो आया था, लेकिन रंग नहीं देखा। तो अब देखते हैं यहाँ पर हमसे कुछ सवाल भी पूछे गए हैं, लेकिन उससे पहले यहाँ पे सवाल पूछने के बाद जो डॉक्टर जी होते हैं वो फ़ोन रख के घर आ जाते हैं पाँच मिनट में, और उसके बाद पड़ोस का एक लाला दीनानाथ भी प्रवेश करता है, जिसको देखकर मोहन ज़ोर से कराहता है। तो आगे का हम अगले कार्यपत्रक में पढ़ेंगे। कुछ प्रश्न दिए गए हैं यहाँ पे, तो उन पे हम लोग गौर फरमाते हैं। तो पहला प्रश्न, ऊपर दिए गए नाटक के अंश को ध्यानपूर्वक पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो प्रश्न एक, एकांकी ऐसे ऐसे के एकांकीकार कौन है? ऐसे ऐसे एकांकी के एकांकीकार लेखक विष्णु प्रभाकर हैं। <coughs> तो प्रश्न दो है, मोहन को ऐसे ऐसे कहाँ हो रहा था? पेट में, सिर में, पैर में, पूरे शरीर में। तो उसको ऐसे ऐसे पेट में हो रहा था। प्रश्न तीन, चेहरा सफेद हो जाना मुहावरे का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। ठीक है, तो चेहरा सफेद होना मुहावरे का अर्थ बहुत अधिक घबरा जाना होता है। ठीक है, तो अगर आप बहुत ज़्यादा और अधिक घबरा जाएं तो इस मुहावरे का उपयोग कर सकते हैं, चेहरा सफेद हो जाना। और इसका वाक्य बन जाएगा, जब रानी को परीक्षा में फेल होने की सूचना मिली तो उसका चेहरा सफेद हो गया। ठीक है, तो ये उसका वाक्य हो गया। फिर प्रश्न चार है, नाचा नाचता फिरता जी नहीं, दस्त तो नहीं आया, किसने किसको कहा? तो मोहन के पिता ने डॉक्टर साहब को ये चीज़ कही थी कि नाचा नाचता फिरता है जी नहीं, दस्त तो नहीं आया। ठीक है, फिर यहाँ पर एक गतिविधि भी दी गई है, तो चलिए देखते हैं गतिविधि में क्या पूछा गया है हमसे। ऊपर गद्यांश में आए सभी संज्ञा शब्दों का छांट कर को छांट कर लिखिए। तो मैं यहाँ पे कुछ लिख देता हूँ आपको एक जनरल आइडिया देने के लिए। तो पहला है मोहन, माँ, पिताजी, फोन, लाला दीनानाथ। जो कोई आपको शब्द ऐसे लगे जिनमें संज्ञा होती है, जैसे किसी जगह का नाम, व्यक्ति का नाम और जानवर का नाम, वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। हालांकि अभी तक किसी जानवर का नाम तो नहीं दिखा है, लेकिन अगर किसी व्यक्ति का नाम है तो भी आप वहाँ पे मतलब यहाँ पे इसको लिख सकते हैं। और भी अगर कोई आपको संज्ञा के शब्द मिले तो आप वो भी यहाँ पे लिख सकते हैं जो कि इस गद्यांश में दिए गए हों। और आज के कार्यपत्र के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर कर ही जाइएगा, बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको मिल जाए मेरी हर नई कार्यपत्र की वीडियो के लिए। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले कार्यपत्र के लिए। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।